चलिए अब समझते हैं कि short circuit evaluation of logic expression क्या होता है। तो बेसिकली जैसे मैंने अभी conditions आपको बताई थी कि कंडीशन जैसे एंड कंडीशन है या फिर और कंडीशन है, तो जब एंड कंडीशन हमने बताया था तो मैंने ये बताया था कि जब जैसे यहाँ x is greater than equals to two, ये फर्स्ट कंडीशन है, देन सेकंड कंडीशन क्या है यहाँ पे x divide by y is greater than two, तो दो conditions हैं। और ये एग्जीक्यूशन कैसे होता है इसका, Expression का एग्जीक्यूशन लेफ्ट टू राइट होता है। तो हम करते क्या है, पहले लेफ्ट एग्जीक्यूशन, लेफ्ट Expression को एग्जीक्यूट करते हैं, फिर राइट को एग्जीक्यूट करते हैं। तो इसमें होगा क्या कि एंड जब मेरा ट्रू तब होता है जब दोनों की दोनों कंडीशन मेरी ट्रू हो, लेकिन ये फॉल्स कब हो जाएगा, जब इनमें से एक भी कंडीशन मेरी फॉल्स हो। और मेरा एग्जीक्यूशन कैसे चल रहा है, लेफ्ट टू राइट चल रहा है। तो अब अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि x is greater than equals to two मेरी फॉल्स हो जाती है, तो उसमें क्या होगा कि इसको ये चेक करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं है कि x divide by y is greater than two है या नहीं है। तो अगर ऐसा बिहेवियर है तो हम बोलते हैं इसको short circuit. तो इसका बेनिफिट ये है कि मेरी पहली कंडीशन मेरी फॉल्स हो गई तो मेरे को आगे एग्जीक्यूशन की रिक्वायरमेंट ही नहीं है। इसको समझ लेते हैं एक एग्जांपल से। यहाँ पे जैसे यहाँ लिखा है x की वैल्यू सिक्स है और y की वैल्यू जीरो है, तो x is greater than equals to two क्या होगा, यहाँ पे टू से बड़ा है तो ये वैल्यू मेरी ट्रू हो जाएगी। और x divide by y, अब यहाँ पे y की वैल्यू कुछ और लिख लेते हैं, पहले हम टू ही लिख लेते हैं, या फिर x की वैल्यू हम यहाँ पे वन लिख देते हैं। ओके, तो वन लिखने के बाद आपने देखा y की वैल्यू जीरो ही रखेंगे हम। तो दोबारा रन करते हैं इसको। तो रन करने के बाद आपने देखा क्या हुआ कि x की वैल्यू यहाँ पे क्या थी, वन थी, तो ये कंडीशन मेरी पहले ही फॉल्स हो गई, तो इसलिए यहाँ पे यहाँ पे फॉल्स हो गया। अदरवाइज अगर ये कंडीशन दोनों चेक करता तो उस केस में क्या होता है, यहाँ पे x divide by y, तो डिवाइड बाय y करने पे y की वैल्यू जीरो है और y तो जीरो से डिवाइड हो नहीं सकता, तो यहाँ पे मेरी एरर आनी चाहिए थी। तो इसका मतलब ये हुआ कि सिर्फ और सिर्फ मेरा ये वाला जो फर्स्ट Expression है ये एग्जीक्यूट हुआ है, सेकंड Expression एग्जीक्यूट नहीं हुआ, तो इसलिए हम इसको बोलते हैं short circuit. अब देख लेते हैं यहाँ पे x की वैल्यू हमने लिख दी सिक्स और y की वैल्यू जीरो। अब इस केस में मेरा पहला केस ट्रू हो जाएगा तो उसको ऑटोमेटिकली सेकंड केस को एग्जीक्यूट करना ही पड़ेगा। जब वो एग्जीक्यूट करने जाएगा तो यहाँ पे मेरी एरर आ जाएगी। तो इसको रन करा तो आपने देखा यहाँ पे एरर आ गई डिवीजन बाय जीरो। तो इसी को हम बोलते हैं short circuit evaluation of logical expression.